Hello Everyone, इस वीडियो में हम कक्षा छः विषय samajik vigyan की कार्यपत्रक 38 करेंगे। दिनांक है इसकी 2 दिसंबर 2021 और उप विषय है स्थानीय सरकार के आय स्रोत। तो शुरू करते हैं आज की worksheet को। उससे पहले हमारे चैनल Mind Boosting Classes को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा। स्थानीय सरकारें ग्रामीण क्षेत्रों में भूमि अभिलेखों का रखरखाव, सार्वजनिक सुविधाओं का निर्माण और रखरखाव जैसे कई काम करती हैं और शहरी प्रशासन स्ट्रीट लाइट, कचरा संग्रह, पानी की आपूर्ति आदि जैसी बुनियादी सुविधाएँ प्रदान करता है। तो यहाँ आपको बता रखा है कि जो हमारी स्थानीय सरकार होती है वो आप पढ़ चुके हैं, सरकार का पहला भाग है स्थानीय सरकार। स्थानीय सरकार में जो गांव की स्थानीय सरकार होती है, ग्रामीण क्षेत्रों की जो स्थानीय सरकार होती है वो गांव के काफ़ी सारे काम करती है। और जो शहरी प्रशासन होता है यानी शहरों की जो स्थानीय सरकार होती है वो शहर के काम करती है, जैसे स्ट्रीट लाइट, कचरा संग्रह, पानी की आपूर्ति आदि। ठीक है, लेकिन यहाँ सवाल यह उठता है कि ये सब कामों के लिए इनके पास पैसा कैसे आता है। तो देखो, सारे काम जो है हमारी सरकार ही करवाती है, लेकिन सरकार के पास इतने सारे काम करने के लिए पैसा कहाँ से आता है? तो ये चीज़ भी काफ़ी बड़ा सवाल है, महत्वपूर्ण सवाल है जिसका उत्तर देना बनता है। तो worksheet में, आज की worksheet में हम यही पढ़ने वाले हैं। पंचायत के लिए आय के स्रोत। अब पंचायत क्या है? पंचायत पिछली worksheet में हम लोग जान चुके हैं। जो हमारे ग्रामीण क्षेत्रों की स्थानीय सरकार होती है उसको हम पंचायत कहते हैं। गांव की जो स्थानीय सरकार होती है वो पंचायत होती है। अब पंचायत के पास आय के स्रोत यानी काम करवाने के लिए मतलब पैसों के स्रोत कौन-कौन से हैं, उनके पास पैसे कहाँ से आते हैं और, और उन पैसों से जो काम करवाती है वो कैसे करवाती है। तो देखो, सबसे पहले मकानों, बाजार स्थलों आदि पर करों की वसूली, जो वो टैक्स लगाते हैं ना, जो प्रॉपर्टी टैक्स होता है मकानों पर, बाजार स्थलों पर, तो इन पे जो कर लगाया जाता है उसकी वसूली से जो है सरकार के पास पैसा आता है। दूसरा, शासन के विभिन्न विभागों के माध्यम से प्राप्त शासकीय योजना निधि, जनपद एवं जिला पंचायतों के माध्यम से, तो शासन के विभिन्न विभाग, विभागों के माध्यम से देखो, सबसे पहले जैसे कोई हम योजना बताते हैं तो पंचायत को पैसा कौन देता है? पंचायत को जनपद एवं जिला पंचायत जो होते हैं वो पैसा देती हैं। ठीक है, तो जो पैसा आता है उससे काम करवाते हैं, जो ऊपर से पैसा आता है। तीसरा, सामुदायिक कार्यों के लिए दान। ठीक है, तो सामुदायिक कार्यों के लिए जो दान करते हैं उससे पैसा आता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनसे पंचायत यानी गांव की जो सरकार है उसके पास पैसा आता है। अब देखते हैं नगर निगम के लिए आय के स्रोत। नगर निगम किसकी सरकार होती है? शहरों की जो स्थानीय सरकार होती है उसको नगर निगम कहते हैं।
तो नगर निगम पैसा कमाने के लिए घरों, पानी, मनोरंजन, पार्किंग आदि पर टैक्स वसूल करता है। टैक्स को हम कर कहते हैं। कर तो सबका ही मेन स्रोत है, सरकार का सबसे मेन स्रोत क्या है? कर है। यह शुल्क, जुर्माना, रॉयल्टी, लाभ, ब्याज, उपयोगिता शुल्क जैसे स्वच्छता और सीवरेज शुल्क आदि लेता है। ठीक है, जुर्माना वगैरह हो गया तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं, आसपास से इसके इसके बदले इन्हें पैसे मिल जाते हैं। इसे सरकार से कुछ अनुदान भी मिलता है, ठीक है, सरकार कुछ इन्हें पैसा भी देती है नगर निगम को। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये तीन स्रोत हैं जिनसे नगर निगम यानी जो शहर की सरकार होती है उसके पास आय के स्रोत यानी पैसा आता है। तो ये चीज़ें थी आज की worksheet में जानने वाली, छोटी सी worksheet थी। देखिए हमारे चैनल माइंड बूस्टिंग कंपटीशन पे क्विज हो रहा है, अगर आप खेलना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, Puzzle Quiz है, जाकर देख सकते हैं। प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न एक है, ग्रामीण प्रशासन या पंचायत के आय के स्रोत क्या हैं? तो देखो दोनों जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं ना आपसे, उनके बड़े बड़े ही आंसर होंगे। यहाँ से देखो पंचायत के आय के स्रोत आप लिख देंगे, ग्रामीण प्रशासन या पंचायत के आय के स्रोत ही तो पूछे हैं, तो आप यहाँ से लिख सकते हैं। ये जो है आपका आंसर हो जाएगा। ये जो तीन लाइन से यहाँ पर लिखवाई गई है ना, ये जो तीन है, ये तीन पॉइंट ज़रूर आप लिख दीजिए और यही आपका उत्तर नंबर एक है। ठीक है, प्रश्न दो है, शहरी प्रशासन या नगर पालिका के आय के स्रोत क्या हैं? तो देखो नगर निगम जो होता है उसके आय के स्रोत पूछे हैं, जो शहरी प्रशासन है, तो ये जो तीन है वो शहरी प्रशासन के आय के स्रोत हैं। यहाँ इन तीनों चीज़ों से शहर के जो नगर निगम है उसको पैसा मिलता है। तो ये तीन पॉइंट जो है आप उत्तर नंबर दो में लिख देंगे। तो इस तरीके से सीधे से आप इनका आंसर कर लेंगे। ये दो प्रश्न हैं, ये दो इनके उत्तर हैं। तो आशा करती हूँ आज की worksheet आपको समझ आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।